Good morning dear students, Sarvodaya की इंग्लिश की ऑनलाइन क्लास में मोस्ट वेलकम डियर स्टूडेंट्स. पीछे के वीडियो में हमने अपना जो छः नंबर चैप्टर था वो कंप्लीट कर लिया था और उनके क्वेश्चन है वो भी पीडीएफ के माध्यम से हमने कर लिए थे। आज हम उससे आगे अपना जो सात नंबर लेसन है the lady और the tiger, एक महिला और है बाघ, यह पढ़ेंगे। तो इसके अंदर सबसे पहले हम रीडिंग करेंगे <clears throat> अबाउट द ऑथर और इस चैप्टर की समरी। तो सबसे पहले पीछे चलिए और देखिए <clears throat> अबाउट द ऑथर, लेखक के बारे में। तो राइटर कौन है? Frank are Stockton. कौन है? Frank are Stockton. तो सबसे पहले देखिए अबाउट द ऑथर की फ्रैंक आर आर का अर्थ है रिचर्ड। भी इनका जन्म कब हुआ था, कहाँ पर हुआ था और ये किस प्रकार के राइटर थे। तो देखना प्रारंभ कीजिए अबाउट द ऑथर। तो देखो फ्रैंक रिचार्ड स्टॉकटन, इनका जन्म हुआ था 15 अप्रैल 1834, 15 अप्रैल 1834 को, और इसकी डेथ हुई थी 20 अप्रैल 1902, 20 अप्रैल 1902 के अंदर। तो बताया फ्रैंक रिचर्ड स्टॉकटन, इसका जन्म 15 अप्रैल 1834 को हुआ और इनकी मृत्यु वो 20 अप्रैल 1902 के अंदर हुई। Was an American writer and humorist, ये एक अमेरिका के लेखक है और एक हास्य कवि थे। ह्यूमोरिस्ट ने हास्य के लिए, राइटर या लेखक। Best known today for a series of innovative children's fairy tales, और ये बच्चों की परियों की कहानियों के लिए अद्भुत रूप से इस श्रृंखला के अंदर उत्तम रूप से जाने जाते। बेस्ट होता है उत्तम, नो का अर्थ होता, नॉन होता है जानना, सीरीज होती है श्रृंखला, इनोवेटिव यानी अद्भुत तरीके से, चिल्ड्रेंस फेरी यानी बच्चों की परियों की, टेल होती है कहानी। तो बताया है कि ये अमेरिकन एक लेखक थे और एक हास्य कवि थे और बच्चों की परियों की कहानियों के लिए इस श्रृंखला के अंदर आज भी यह उत्तम रूप से क्या किया जाता है, जाना जाता है। यानी बच्चों की जो परियों की कहानियाँ थी उसकी जो श्रृंखला है वो आज भी उत्तम रूप से क्या होती है, जानी जाती है, चल रही है।
That were widely popular during the last decades of the nineteenth century और 19वीं शताब्दी के अंतिम दशकों के अंदर वे बहुत ही विस्तारित रूप से प्रसिद्ध हुए, यानी काफ़ी लंबे चौड़े क्षेत्र के अंदर वाइडली विस्तार के लिए पॉपुलर होता है प्रसिद्ध, और ड्यूरिंग होता है के दौरान लास्ट डिकेड्स के अंतिम दशकों के लिए, यानी 19वीं शताब्दी के अंतिम दशकों के अंदर वे काफ़ी लंबे चौड़े क्षेत्र के अंदर यानी क्या हुए, प्रसिद्ध हुए। अब देखिए अबाउट the text, इस कहानी के अंदर फ्रैंक आर स्टॉकटन है वो क्या बता रहे हैं, किस प्रकार है, क्या कह रहे हैं, कौन सी the lady और the tiger नाम की जो स्टोरी है इसके अंदर। तो देखिए the lady और the tiger, अब इसकी आपको क्या करना है, समरी पढ़नी है, इसका सारांश है इसके अंदर है, यानी स्टोरी के अंदर क्या लिखा गया है, किसके बारे में लिखा है। तो देखिए the lady और the tiger नाम की जो कहानी है वॉज पब्लिश्ड इन 1882, 1882 के अंदर प्रकाशित की गई। पब्लिश होता है प्रकाशित करना। While the first half of the story provides a glimpse of a semi barbaric king, और जबकि आधी कहानी हमें एक असभ्य राजा के बारे में एक झलक प्रदान करेगी। फर्स्ट यानी पहले, हाफ ऑफ the story यानी आधी कहानी, यानी जब हम आधी कहानी पढ़ेंगे, प्रोवाइड होता है प्रदान करना, ग्लिम्स होती है झलक है, सेमी बारबिक यानी असभ्य, किंग यानी राजा, यानी जब हम आधी कहानी पढ़ेंगे तो हमें आधी कहानी किसके बारे में, किसकी झलक दिखलाएगी, एक सेमी बारबिक एक जंगली राजा के बारे में। Whose method of giving judgments, और उनका न्याय सुनाने का जो तरीका था उसके बारे में, मेथड यानी तरीका, सूत्र, गिव होता है देना, जजमेंट्स यानी न्याय के लिए। यानी जब हम आधी कहानी पढ़ेंगे तो किसके बारे में पढ़ने को मिलेगा, एक सेमी बारबिक यानी जंगली असभ्य जो राजा था उनकी झलक हमें पढ़ने को मिलेगी, और उनका जो न्याय सुनाने का तरीका, जो मेथड यानी सूत्र था उनके बारे में पढ़ने को मिलेगा। वॉज वॉज फैंसफुल, जो काल्पनिक था, यानी उनका न्याय सुनाने का तरीका था उनके राज्य के अंदर राजा का, जो फैंसफुल क्या था यानी काल्पनिक था। The remaining half touches upon the psychology of human behaviour, और आदि जो शेष कहानी हम पढ़ेंगे वह मानव के व्यवहार के मनोदशा के ऊपर होगी। रिमेन होता है रहना, आप आदि टच होता है छूना, अपॉन होता है ऊपर, साइकोलॉजी मनोदशा के लिए, ह्यूमन बिहेवियर मानव के व्यवहार पर। यानी जब हम प्रारंभ में आदि कहानी पढ़ेंगे तो एक अर्ध जंगली यानी सेमी बारबिक जो असभ्य जो राजा था और उनका न्याय सुनाने का जो उनके राज्य के अंदर जो मेथड, जो तरीका था, उसके बारे में पढ़ने को मिलेगा। और उसके बाद जो शेष आदि जो कहानी हम पढ़ेंगे मानव के व्यवहार पर, यानी उनकी जो मनोदशा है उसके बारे में हमें पढ़ने को मिलेगा। यानी मानव का जो बिहेव होता है, हाव भाव होता है और उनकी जो साइकोलॉजी यानी मनोदशा होती है उसके ऊपर हमें पढ़ने को मिलेगी। कौन सी? कि आदि शेष कहानी। As Stockton Stockton himself has written, जैसे कि लेखक स्टॉकटन ने स्वयं ने लिखा है, रिटन लिखा है, दिस स्टोरी यह कहानी involves a study of human heart, यह एक मानव के हृदय के अध्ययन को शामिल किया गया है। यानी इस कहानी के अंदर स्टॉकटन ने स्वयं ने लिखा है और यह कहानी मानव का जो हृदय है उसके अध्ययन को क्या किया है, शामिल किया गया। यानी इस कहानी के अंदर पढ़ेंगे तो मानव के हृदय के बारे में यानी पढ़ने को मिलेगा। इन्वॉल्व होता है शामिल होना, स्टडी होता है अध्ययन, ह्यूमन हार्ट यानी मानव के हृदय को। Which leads to mazes of passion, जो कि यह हमें आश्चर्यजनक है यानी सहानुभूति की तरफ ले जाता है। टू मेजेज ऑफ पैशन यानी सहानुभूति की तरफ, लव यानी प्रेम, हेट यानी घृणा, एंड एक्साइटमेंट और उत्तेजना की तरफ, एक्साइटमेंट ने उत्तेजना। यानी यह कहानी जब हम इसको पढ़ेंगे मानव का जो हृदय उसके ऊपर अध्ययन है वो इस कहानी के अंदर शामिल किया गया है। <clears throat> और यह कहानी हमें कहाँ पर ले जाएगी, यानी एक सहानुभूति, लव यानी प्रेम भी, हेट यानी घृणा की भावना, एक्साइटमेंट यानी उत्तेजना। यानी यह कहानी हम पढ़ेंगे तो मानव के हृदय के अंदर ये सभी बातें विकसित हुई। कौन कौन सी? कि सहानुभूति होगा होगी, प्रेम की भावना भी जागृत होगी, नफरत की भावना भी होगी, एक्साइटमेंट यानी उत्तेजना वो भी उत्पन्न होगी। कब है? जब हम इस कहानी को पढ़ेंगे। The charm of the story lies in the suspense left, कहानी का आकर्षण जब बढ़ेगा जब संदेह छूट जाएगा। सस्पेंस होता है संदेह, लेफ्ट होता है छूटना, एट द एंड अंत में। यानी कहानी का आकर्षण कब बढ़ता है, चार्म होता है आकर्षण, कि जब कहानी के अंदर हमें एक संदेह रह जाएगा, यानी पूरा क्लियर नहीं होगी, यानी स्टोरी पूरी क्लियर नहीं होगी, कहानी को हम समाप्त कर लेंगे लेकिन फिर भी हमारे अंदर एक सस्पेंस रह जाएगा कि हम सोचते विचारते रह जाएंगे भी कहानी का यानी सार या अंत किस प्रकार कैसे होना था। यानी जो यह चारम है वो क्या कर देती है, इस कहानी का आकर्षण है वो बढ़ा देती है। Which is likely to arouse a chain of a curiosities in readers, और पाठकों के अंदर यानी जिज्ञासाओं की एक कड़ी है वो जाग उठेगी। अराउज होता है उदय होना जागने के लिए, चैन यानी कड़ी के लिए, क्यूरियोसिटीज यानी जिज्ञासाओं के लिए, रीडर्स पाठकों के लिए। यानी कहानी के अंत में जब हमें इसका पूरा फैसला नहीं मिलेगा तो कहानी का आकर्षण और अधिक बढ़ जाएगा और जो रीडर्स है, जो पाठक है, उनके अंदर यानी जिज्ञासाएँ वो क्या हो जाएगी, बढ़ जाए, जिज्ञासाओं की एक कड़ी है वो जागृत हो जाएगी। भी कहानी के अंत में क्या होना था, किस प्रकार इसका क्या रिजल्ट है निकलना था, यानी कहानी है वो समाप्त हो जाती है, लेकिन पूर्ण रूप से इसका जो फाइनल जो रिजल्ट था वो हमारे सामने निकल कर नहीं आता है, तो पाठक है वो कहानी के समाप्त होने के बाद में भी सोचते विचारते रह जाएंगे। तो ये हो गई अपनी समरी भी किसके बारे में, the lady और the tiger नाम की जो कहानी है इसके अंदर यानी एक अर्ध जंगली राजा के बारे में जो प्रारंभ में पढ़ने को मिलेगा, और बाद में जो आधी कहानी हम पढ़ेंगे मानव के व्यवहार की मनोदशा को किस प्रकार कैसे इसके अंदर बताया गया। तो डियर स्टूडेंट्स, ये हो गया अपना अबाउट the author और इस चैप्टर की समरी। अब स्टार्ट में इसको हम पढ़ना प्रारंभ करेंगे, the lady और the tiger. इसका जो पार्ट वन यानी फर्स्ट है, सबसे पहले उस जंगली राजा के बारे में बताया जाएगा, किस प्रकार कैसा राजा था और अपने राज्य के अंदर जो उनका मेथड था जजमेंट या न्याय सुनाने का किस प्रकार कैसे था, और फिर वह एक न्याय सुनाता और किस प्रकार कैसे सुनाता और कैसे यानी हमारे सामने यह प्रदर्शित किया जाता है। तो डियर स्टूडेंट्स, कल हम अपने चैप्टर को इसका जो फर्स्ट पार्ट है वो स्टार्ट करेंगे और आपको अबाउट the author और इसकी समरी है वो पढ़ा दी गई है। कल हम इससे आगे अपना जो फर्स्ट पार्ट है इस स्टोरी का वो हम पढ़ेंगे। Thank you.